तीन तलाक देने वालों को जेल भेजने का रास्ता साफ, बिल पास कर संसद ने रचा इतिहास। जी हां दोस्तों, तीन तलाक बिल को लेकर के संसद ने इतिहास रच दिया है। loksabha के बाद अब rajya sabha में भी तीन तलाक बिल पास हो गया है। बिल पास के पक्ष में निन्यानवे और विपक्ष में चौरासी वोट पड़े हैं। अब इस बिल को राष्ट्रपति के पास भेज दिया जाएगा। वहीं इससे पहले rajya sabha में तीन तलाक बिल को सेलेक्ट कमेटी के पास भेजने का भी प्रावधान वेटिंग के बाद गिर गया है। प्रस्ताव के पक्ष में चौरासी और विपक्ष में सौ वोट पड़े थे। बिल का विरोध करने वाली कई पार्टियां वोटिंग के दौरान rajya sabha में वर्कआउट कर, करने लगी थी। इस बिल में तीन तलाक को गैर कानून बताते हुए तीन साल की सजा और जुर्माने का प्रावधान इसमें शामिल है। तीन तलाक बिल 26 जुलाई को इसी सत्र ने loksabha में पास हो चुका था और मोदी सरकार पहली बार सत्ता में आने के बाद से ही तीन तलाक बिल को पारित कराने की कोशिश में जुटी हुई थी। पिछली loksabha में पारित होने के बाद यह बिल rajya sabha में अटक गया था। जिस प्रकार सरकार इसके बाद अध्यादेश लेकर के आई थी और इस loksabha में फिर से कुछ बदलाव के साथ यह बिल लाया गया है और अब loksabha के बाद rajya sabha में इस बिल को पास कराने के लिए पूरी तरीके से सरकार सफल हो गई है। आपको बता दें कि कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद ने तीन तलाक बिल पर चर्चा के दौरान कहा है कि कानून में बिना पुलिस पीड़िता महिलाओं की शिकायत सुनने के लिए तैयार नहीं थी। मुस्लिम समाज बेटियों के लिए न्याय पर ही सवाल क्यों उठाते हैं? यही सवाल 1986 में भी थे और आज भी थे। उन्होंने कहा है कि हमारी सरकार ने देश हित में बगैर डरे फैसले के लिए जीत के चुनाव जीत के बाद भी कभी यह नहीं सोचा है कि हम आतंकवाद से लड़ने वाले लोग हैं। मंत्री ने कहा है कि अगर इस्लामिक देश भी महिलाओं के लिए बदलाव की कोशिश कर रहे तो लोकतंत्र देश होने के नाते हमें क्यों नहीं ऐसा करना चाहिए। रविशंकर प्रसाद ने कहा है कि गरीब परिवारों में ही तीन तलाक की पचहत्तर फीसदी महिलाएं आती है और हमें इसके बारे में विशेष तौर पर सोचना चाहिए। इससे पहले रविशंकर प्रसाद ने बिल पेश करते वक्त कहा था और आज सदन के लिए इतिहास दे दिया है। उन्होंने आगे बिल में सदन में चर्चा करते हुए और पेश होते हुए उन्होंने कहा है कि 20 से ज्यादा इस्लामिक देशों ने तीन तलाक बिल को बगैर दिए और भारत जैसे देश में आज लागू कर दिया है। उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने भी इसे असंवैधानिक करार दिया है। रविशंकर प्रसाद ने कहा है कि हिम्मत दिखाने वाली कांग्रेस पार्टी 1986 में शाहबानो के लिए न्याय के दरवाजे क्यों बंद कर थी और 1986 से लेकर के 2019 तक कांग्रेस पार्टी वहीं खड़ी है। कांग्रेस पार्टी आज भी शाहबानो मॉडल पर क्यों चल रही है? कांग्रेस पार्टी ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद जब मेरे पास फाइल आई तो प्रधानमंत्री ने तुरंत कहा कि तीन तलाक की पीड़िता के साथ खड़े हो जाएंगे और हम कोर्ट के भीतर और बाहर इस बहनों के साथ खड़े रहेंगे। जेडीयू सांसद वशिष्ठ नारायण ने कहा है कि हमारी पार्टी इस बिल के साथ नहीं है। उन्होंने कहा है कि हर पार्टी की एक विचारधारा है और उसके पालन के लिए वह स्वतंत्र है। वरिष्ठ नारायण ने कहा है कि विचार की यात्रा चलती रहती है और उसकी धारा बढ़ती रहती है, लेकिन खत्म नहीं होती है। rajya sabha में एआईडीआईएम के सांसद नवीन कृष्णन ने बिल को असंवैधानिक बताते हुए कहा है कि संसद को इस पर कानून बनाने का हक नहीं है। उन्होंने कहा है कि तलाक कहने पर पति को जेल भेजना यह गलत है। उन्होंने उसके कैद में रहने के दौरान मुआवजा मांगने को ठीक नहीं बताया है। बीजू जनता दल के तीन तलाक बिल पर सरकार का साथ दिया है और बीजेडी सांसद प्रसन्न आचार्य ने कहा है कि हमारी पार्टी और ओडिशा में हमारी सरकार महिला सशक्तिकरण के लिए लगातार काम कर रही है। हमारी पार्टी ने महिलाओं के कारोबारी पर पूरी तरीके से प्रतिनिधित्व भी उन्होंने किया है। बीजेपी सांसद ने कहा है कि हमारी पार्टी इस बिल का समर्थन करती है, लेकिन बाकी वर्ग और धर्म की महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए सरकार को भी अच्छा कदम उठाने चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि क्या मोदी सरकार का फैसला बना केजरीवाल सरकार के लिए बड़ी राहत। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली बीजेपी के अध्यक्ष मनोज तिवारी ने केजरीवाल सरकार पर बड़ा आरोप लगाया था कि सरकार ने स्कूलों के निर्माण में 2000 करोड़ रुपए का घोटाला किया है। मनोज तिवारी ने सीधे सीधे उप मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया पर घोटाले का आरोप लगाया था। घोटाले को लेकर के बीजेपी ने संसद मार्ग में थाने में भी शिकायत की गई थी। पुलिस ने इस मामले की दिल्ली एंटी करप्शन ब्यूरो को भेज दिया था, जिसके बाद सवाल उठे कि आखिर कब से एनबीसी इस मामले की जांच शुरू करेगी। और यह साफ है कि अब एनबीसी इस मामले की जांच करेगी क्या दिल्ली में सरकारी स्कूल में क्लासरूम बनवाने में कोई भ्रष्टाचार हुआ है या नहीं। बड़ा सवाल यह है कि क्या यह जांच हो पाएगी, इस पर बड़ा संदेह है। और क्या कारण है कि पिछले साल में मोदी सरकार का फैसला, दरअसल मोदी सरकार ने अपने पहले कार्यकाल में भ्रष्टाचार निरोधक कानून में बदलाव किया था, जिसके तहत अब किसी भी मामले पर केंद्रीय सरकार के मंत्री, अधिकारी या फिर कर्मचारी पर आरोप की जांच के लिए केंद्र सरकार की मौजूद को उन्हें जरूरी कहा गया था। ठीक उसी पर से राज्य सरकार ने भी मंत्री, अधिकारी और अन्य कर्मचारियों की जांच के लिए राज्य सरकार की मंजूरी लेनी होती है। दिल्ली हाईकोर्ट ने बार-बार काउंसिल के अध्यक्ष और वरिष्ठ वकील से केसी मित्तल से बताया है कि मोदी सरकार ने भ्रष्टाचार निरोधक कानून में यह बदलाव 26 जुलाई 2018 को किया था, जिसमें से यह साफ शब्दों में कहा गया है कि किसी भी जांच के लिए मंजूरी लेनी जरूरी होती है। सिर्फ इस बात की छूट है कि अगर कोई व्यक्ति किसी मामले में रंगे हाथों पकड़ा जाता है तो एजेंसी सीधे कार्रवाई कर सकती है। मित्तल ने यह साफ तौर पर बताया था कि इससे पहले तीन महीने का वक्त उन्हें मिला गया था, जिसमें जांच को लेकर के राज्य सरकार या फिर केंद्र सरकार को अनुमति देनी होती है या फिर रद्द करना होता है। इसका फैसला तीन महीने से लेकर के अभी तक हो रहा है क्या, और साथ ही सरकार को अपना फैसला तय करने के लिए एक महीने का अतिरिक्त समय उसमें मिल गया था। और अब सवाल खड़े उठ रहे हैं कि दिल्ली केंद्र सरकार शासित प्रदेश में क्या यहां भी नियम लागू होगा। इस पर वरिष्ठ वकील केसी मित्तल ने साफ कर दिया है कि इस नियम में इस बात पर जिक्र ही नहीं है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार का जिक्र है। इस वजह से एनसीबी की जांच के लिए दिल्ली सरकार की मंजूरी लेनी होगी। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि मालिक के लापता होने से कॉफी डे का शेयर 20 प्रतिशत टूटा, निवेशकों के 813 करोड़ रुपए डूबे। जी हां दोस्तों, कैफी कॉफी डे नाम ब्रांड के कॉफी रेस्टोरेंट चलाने वाले कंपनी कॉफी डे इंटरप्राइजेस के संस्थापक, चेयरमैन और प्रबंधक निवेशक बीजी सिद्धार्थ सोमवार से लापता हैं। कंपनी ने मंगलवार को शेयर बाजार में यह जानकारी में इसकी पुष्टि की है। इस खबर के बाद बीएसई पर सीसीडी का शेयर 20 प्रतिशत तक गिर गया है और यह बावन हफ्ते से सबसे निचले स्तर एक सौ चौवन दशमलव जीरो पांच रुपए प्रति शेयर तक पहुंच गया है। स्टॉक में गिरावट के एक झटके से निवेशकों को 813 करोड़ रुपए डूब गए हैं। कंपनी ने कहा है कि कॉफी डे इंटरप्राइजेस के चेयरमैन और प्रबंधक निदेशक वीजी सिद्धार्थ से कल से शाम से ही वो लापता हैं, उनसे संपर्क नहीं हो पाया है। हम संबंधित प्राधिकारियों की मदद ले रहे हैं। कंपनी का प्रावधान पेशेवर लोगों के हाथों में है। इसका नेतृत्व प्रतिस्पर्धी लोग कर रहे हैं जो कारोबार को सुचारू रूप से संचालित और सुनिश्चित करेंगे। सिद्धार्थ कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री एस एन कृष्णन के दामाद हैं। आपको बता दें कॉफी डे इंटरप्राइजेस का शेयर सोमवार को एक सौ बानवे दशमलव पांच पांच रुपए के भाव पर बंद हुआ था। वहीं आज बाजार खुलते ही बानवे हफ्तों में लो यानी कि एक सौ चौवन दशमलव जीरो पांच रुपए तक आ गया है। शेयर के इस भाव का आते ही कंपनी का मार्केट कैप घटकर के तीन हजार दो सौ चौवन दशमलव तीन तीन करोड़ रुपए हो गया है, जबकि सोमवार को यह चार हजार छियासठ दशमलव छह पांच करोड़ रुपए था, यानी एक झटके में निवेशकों के 813 करोड़ रुपए डूब गए हैं। सीएनएन News 18 को सिद्धार्थ की एक चिट्ठी मिली है जो उन्होंने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और सीडीसी फैमिली को लिखी है। इस चिट्ठी में उन्होंने कंपनी की माली हालत और अपने ऊपर कर्ज का जिक्र किया है। चिट्ठी में विजय सिद्धार्थ ने अपनी नाकामी के बारे में लिखा है। उन्होंने कहा है कि मैं सीडीसी को प्रॉफिटेबल बिजनेस मॉडल बनाने में नाकाम रहा हूं। हालांकि मैंने पूरी कोशिश की है, मैंने इसे पूरी जिंदगी दी, लेकिन मुझे माफ कर दीजिए, मैं अब सबकी उम्मीदें पर खरा नहीं उतर पाया है। परेशानियों की खत्म करने के लिए मैं लंबे समय से जूझ रहा हूं, मगर अब हिम्मत हार गया हूं। मुझसे और प्रेशर लेने की ताकत नहीं है। मुझ पर दोस्तों का काफी कर्ज है। कुछ प्राइवेट एक्टिव जो पार्टनर भी है, मुझे उनकी शेयर बचाने का दबाव बन रहा है। आपको बता दें कि बीजी सिद्धार्थ पर सितंबर 2017 से ही अयोग्य संपत्ति रखने के मामले में जांच चल रही है। वहीं अपनी कंपनी कॉफी डे लंबे समय से घाटे में चल रही है। उन्होंने कंपनी के कर्मचारियों और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को इस बारे में एक लेटर भी लिखा है, जिसमें से इनकम टैक्स डिपार्टमेंट पर पड़ताल पर आरोप लगाया गया है। फिलहाल आशंका यह जताई जा रही है कि कारोबार में जुड़ी परेशानियों के चलते उन्होंने आत्महत्या तो नहीं कर ली होगी। विजय सिद्धार्थ ने आरोपियों पर इनकम टैक्स विभाग पूरी तरीके से हरकत में आ गया है। इनकम टैक्स विभाग आरोपियों पर छानबीन में जुटी हुई है। जिस डीजी का आरोप लगाया जा रहा है उसके खिलाफ शिकायत नहीं है। इनकम टैक्स विभाग सिद्धार्थ की देनदारी की जांच कर रही है।